छह राज्यों की सात विधानसभा सीटों पर उपचुनाव के लिए आज मतदान हो रहा है। इसमें उत्तर प्रदेश के घोसी और पश्चिम बंगाल की धूपगुड़ी सीट भी शामिल है। पश्चिम बंगाल की धूपगुड़ी विधानसभा सीट पर कांग्रेस और लेफ्ट का गठबंधन है। टीएमसी और बीजेपी से दो दो हाथ कर रहे हैं। यहां कांग्रेस ने नहीं बल्कि लेफ्ट ने उम्मीदवार खड़ा किया है। विपक्षी गठबंधन उत्तर प्रदेश की घोसी सीट, झारखंड की डुमरी, त्रिपुरा की धनपुर और बॉक्सनगर और उत्तराखंड की बागेश्वर सीट पर संयुक्त रूप से मुकाबला कर रहा है, जबकि पश्चिम बंगाल के धुपगुड़ी और केरल के पुथुपल्ली में गठबंधन के घटक ही एक दूसरे के खिलाफ चुनाव लड़ रहे हैं। चाय बागानों के लिए मशहूर पश्चिम बंगाल में जलपाईगुड़ी जिले की धुपगुड़ी विधानसभा सीट कृषकों का क्षेत्र है, जहां राजवंशी और मतुआ समुदायों की काफी आबादी है, जिन्होंने 2021 के विधानसभा चुनावों में बीजेपी को वोट दिया था। इस निर्वाचन क्षेत्र में लगभग 15 प्रतिशत अल्पसंख्यक आबादी भी है। उत्तर प्रदेश के मऊ जिले की बात करें तो घोसी विधानसभा सीट पर उपचुनाव का बीजेपी सरकार पर कोई असर नहीं पड़ेगा, जिसे 403 सदस्यीय सदन में पूर्ण बहुमत प्राप्त है। लेकिन इसका परिणाम महत्वपूर्ण है क्योंकि ये अगले साल के लोकसभा चुनाव से ठीक पहले हो रहा है और ये भविष्य का संकेत देने वाला साबित भी हो सकता है। घोसी विधानसभा उपचुनाव में कुल 10 उम्मीदवार मैदान में हैं। बहुजन समाजवादी पार्टी ने यहां अपना कोई उम्मीदवार नहीं उतारा है। अनुमान के मुताबिक घोसी में लगभग चार दशमलव अड़तीस लाख मतदाताओं में से नब्बे हजार मुस्लिम, साठ हजार दलित और सतहत्तर हजार अगड़ी जाति से हैं, जिनमें पैंतालीस हजार भूमिहार, सोलह हजार राजपूत और छह हजार ब्राह्मण शामिल हैं। केरल विधानसभा में बीजेपी का फिलहाल कोई प्रतिनिधि नहीं है। केरल की 140 सदस्यीय विधानसभा में मार्क्सवादी कम्युनिस्ट पार्टी नीत एलडीएफ के विधायकों की संख्या निन्यानवे है, जबकि यूडीएफ के विधायकों की संख्या इकतालीस है। मतदाता ये भी फैसला कर सकते हैं कि विधानसभा में भारतीय जनता पार्टी के एक प्रतिनिधि को भेजा जाए या फिर नहीं। झारखंड की डुमरी सीट से अपने प्रतिनिधि चुनने के लिए करीब तीन लाख मतदाता अपने मताधिकार का इस्तेमाल करेंगे, जिनमें एक दशमलव चवालीस लाख महिलाएं हैं। इस सीट पर छह प्रत्याशी अपनी किस्मत आजमा रहे हैं। तीन सौ तिहत्तर मतदान बूथों पर मतदान हो रहा है, जिनमें से 200 बूथ माओवाद प्रभावित हैं। उत्तर प्रदेश की घोसी सीट समाजवादी पार्टी के विधायक और ओबीसी नेता दारा सिंह चौहान के इस्तीफे के बाद खाली हुई थी। वो सपा छोड़ बीजेपी में शामिल हो गए। एनडीए ने चौहान को मैदान में उतारा है। सीएम योगी आदित्यनाथ ने बीजेपी के नेतृत्व का नेतृत्व किया है। ये दिलचस्प है कि सपा प्रमुख अखिलेश यादव ने पिछले साल रामपुर और आजमगढ़ की प्रतिष्ठित सीटों पर हुए उपचुनावों के लिए प्रचार नहीं किया था, लेकिन घोसी में उन्होंने एक चुनावी सभा को संबोधित किया।
बहरहाल इस उपचुनाव को लेकर आप क्या राय रखते हैं हमें कमेंट करके जरूर बताएं। देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए cliQ India.